नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका आपके अपने चैनल में। मैं हूं आपकी वही अंजलि। दोपहर आते ही सुस्ती सी छा जाती है मुझे, लगता है आपको कभी कभी ही हमारी याद आती है। जी हाँ, आपने सही सुना, हम आज के डेली राशि फल की बात कर रहे हैं और आज के दिन जिनका बर्थडे है या फिर मैरिज एनिवर्सरी है, उनको मेरी ओर से ढेर सारी बधाइयाँ और खूब सारी गुड विशेस हो। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। जो बदलता है वो आगे बढ़ता है। खुशी आपके एटीट्यूड पर निर्भर करती है, ना कि आपके पास जो है उस पर। कामयाब होने के लिए कई बार हमें जो है उसी से शुरुआत करनी होती है, भले ही तैयारी पूरी ना हो, क्योंकि ये इंतजार करने से काफी बेहतर है। जब एक ही जोक पर दोबारा नहीं हंसते तो एक ही दुख पर दोबारा परेशान नहीं होना चाहिए। सफल तो वो है जो अपने दुश्मनों पर नहीं बल्कि अपनी इच्छाओं पर विजय पा लेते हैं। जब भविष्य धुंधला पड़ने लग जाता है तब आपको अपने वर्तमान में फोकस करने की जरूरत होती है। सब कुछ इजी है जब आप बिजी होते हो और, और कुछ भी इजी नहीं होता जब आप लेजी होते हो। अगर एक दिन अपने आप पर गर्व करना है तो आज हार मत मानो। कोई इंसान चाहे लाखों चीजें जान ले, चाहे वो पूरे वर्ल्ड को जान ले, लेकिन अगर वह खुद को नहीं जानता तो वो अज्ञानी है। अगर आज आप कमाई से ज्यादा मेहनत करते हो तो वो बहुत जल्दी दिन आएगा जब आप मेहनत से ज्यादा कमाई करोगे। अगर केवल इसीलिए आप अपने काम को करना बंद कर रहे हो क्योंकि किसी को लगता है कि आप नहीं कर सकते, तो ये आपका सपना नहीं था, एक छोटी सी इच्छा थी। अच्छे वक्त का इंतजार करो पूरे संघर्ष और धैर्य के साथ। जो लोग आपको पर्सनली नहीं जानते उनकी बातों को पर्सनली मत लो। एक पागल और होशियार में यही फर्क है कि होशियार की एक सीमा होती है और पागल की पागल की कोई सीमा नहीं होती। डूब जाओ अपनी मेहनत में पागलों की तरह और फिर देखो तुम क्या से क्या बनते हो। जिस तरह से जन्म के बाद पूरी दुनिया बधाई देती है, पर एक माँ को ही पता होता है कि उस बच्चे को जन्म देने में कितनी कठिनाइयां देखी हैं, उसी तरह जिंदगी में कामयाब होते हैं तब सब आपको बधाई देते हैं, पर वो आपको ही पता है कि इसे पाने में आपने लिए कितना दर्द सहा, कितनी ठोकरें खाई। रिस्क लेना पछतावा करने से ज्यादा बेहतर है, क्योंकि दरअसल रिस्क ना लेना ही सबसे बड़ा रिस्क है। और अगर रिस्क लेकर कुछ गलत हो भी गया तो ये याद रखना कि गलतियां इस बात का सबूत है कि आप कोशिश कर रहे हो। अपनी लाइफ की स्टोरी को किसी मूवी से तुलना मत करो, वो किसी स्क्रिप्ट राइटर ने लिखी है और आपकी ऊपर वाला लिख रहा है।
सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि आज आपके लिए शुभ रंग रहने वाला है लाइट पिंक और शुभ अंक रहने वाला है एक। आज का दिन आपके लिए शानदार साबित रहेगा। कोई नया प्रोजेक्ट हाथ लग सकता है आज आपको, जिसका आप कुछ समय से इंतज़ार कर रहे थे, वो समय आ चुका है। अपनी योग्यता पर भरोसा रखिए, मेहनत पर भरोसा रखना होगा और किसी भी बात के कारण इतना प्रभावित मत होइएगा कि आपके आत्मविश्वास में कमी आए। यानी कि आपको जो है नॉर्मल रखना होगा खुद को और बैलेंस बनाकर रखना होगा, ताकि आपका जो कॉन्फिडेंस है वो ओवर कॉन्फिडेंस में तब्दील ना होने पाए। अपने आप को आज हर परिस्थिति में आपको संयमित बनाना होगा। आज किसी नए व्यक्ति से आपकी मुलाकात भी हो सकती है, जो कि आपके लिए इम्पोर्टेंट साबित हो सकती है। आज थोड़ा समय अगर आप अपने लिए स्पेशली निकालेंगे तो बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा देखने को मिल सकता है। परिवार में आज कुछ समय से चल रही जो गलत फहमियाँ हैं, आज आपकी मध्यस्थता से दूर हो सकती है। यानी अगर आप इसे खुद सॉल्व करने की कोशिश करेंगे तो परिवार का माहौल पहले जैसा खुशनुमा बन जाएगा। इसकी वजह से है परिवार में बहुत ही खुशियाँ आएंगी, सब एक दूसरे से प्यार करने लगेंगे, अच्छी नज़र से देखेंगे। इसी के साथ ही घर के नवीनीकरण से रिलेटेड काम शुरू होने की संभावनाएं बन रही है। यानी कि घर को आप रिनोवेशन कर सकते हो, पेंट वगैरह या फिर मुरम्मत करवा सकते हो, उसे एक नया रूप भी दे सकते हैं। आज किसी निकटस्थ यानी कि नज़दीकी व्यक्ति से मुलाकात हो सकती है और ये मुलाकात लड़ाई झगड़े में भी बदल सकती है। इस बात का ध्यान रखिएगा। छोटी मोटी कहा सुनी होगी, लेकिन अगर आप अपने विचारों को, अपनी बातों को ज़रा काबू में रखेंगे तो ऐसी चीज़ें नहीं होंगी। इसलिए कठोर और अभद्र भाषा का उपयोग करने से बचना होगा। दूसरों पर ज़्यादा विश्वास करना भी आज आपके लिए नुकसानदायक साबित हो सकता है। इसी के साथ ही आज का दिन आपके लिए परेशानियों भरा भी होगा। आपको इस समय धैर्यता से काम लेना होगा। सब्र रखिए। कुछ इंपॉर्टेंट कामों को कंप्लीट होने में आज काफ़ी ज़्यादा टाइम ले सकते हैं आप। आज अपनी जो जिम्मेदारियां हैं उनको और आवश्यक कामों को थोड़ा तेज़ी से निपटाइएगा। समय आपके पास कम रहेगा आज के दिन। अपने आप के लिए कुछ समय निकालें। इंपॉर्टेंट फैसलों के लिए आज चिंता ना करके उन्हें समय पर छोड़ दीजिए। आपकी चिंता करने से उनका कोई हल नहीं निकलेगा, इसलिए फालतू की टेंशन मत लें। आर्थिक परिस्थितियां आज काफ़ी हद तक बेहतर हो सकती हैं। पिता या पिता के रिलेटेड कोई अगर कोई व्यक्ति है, यानी कि बुज़ुर्ग है, तो उसकी सलाह का अनुसरण लेना आपके लिए बहुत ही हितकारी साबित हो सकता है। आज आपकी संतान के द्वारा कोई आपको शुभ समाचार भी मिल सकता है, जिससे आपकी टेंशन काफ़ी दूर हो सकती है। आलस की वजह से आपके कुछ काम रुक सकते हैं, इसलिए अपनी शारीरिक क्षमता को मजबूत बनाए रखिएगा। स्टैमिना बूस्ट कीजिए। किसी नज़दीकी मित्र से मनमुटाव हो सकता है, लेकिन थोड़ी बहुत आपको भी सावधानी रखनी है। काबू रखना होगा परिस्थितियों को।
चलिए अब आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं आज के बिजनेस और करियर के बारे में। तो बिजनेस और करियर आज के दिन कहता है कि पारिवारिक व्यस्तता की वजह से अपने कार्यस्थल पर आप समय ज़्यादा नहीं दे पाएंगे, लेकिन हाँ, अपने सहयोगियों और कर्मचारियों का आपको सहयोग तो मिलेगा ही, जिसकी वजह से काम तो आपका नहीं रुकेगा। और हाँ, आर्थिक स्थितियां भी सामान्य बनी रहेगी। बस काम को तेज़ी से कीजिएगा, वरना अधूरा रह सकता है आज। आज कोई भी इम्पोर्टेंट फैसला मत लीजिएगा। अगर टाल नहीं सकती तो किसी की सलाह ही ले लीजिए, यह आपके लिए ही लाभदायक है। सितारे कह रहे हैं कि कोई अड़चन वगैरह आ सकती है अगर आप फैसला लेते हैं तो। इसी के साथ ही व्यवसाय में अभी ज़्यादा मुनाफे की उम्मीद मत कीजिएगा। नौकरी पेशा लोगों को अपना कोई टारगेट कंप्लीट करने से उच्च अधिकारियों का मान सम्मान भी मिल सकता है। इसी के साथ ही नए जॉब की जो तलाश कर रहे थे वो आपकी पूरी हो सकती है, यानी कि आज आपको जॉब भी मिल सकती है। आपको अच्छे ऑफर्स मिलने के संकेत नज़र आ रहे हैं और जैसा आप चाहते थे आपकी मनपसंद सैलरी से जॉब लग सकती है। जो लोग ट्रांसफ़र करने की सोच रहे हैं उनका भी जो है योग बन रहा है और जो लोग चाहते हैं कि आप नई जो है जॉब करें पुरानी जॉब को छोड़कर, तो उसके लिए भी जो समय है आज का बहुत ही बढ़िया कहा जा सकता है। लेकिन पुरानी जॉब छोड़ने से पहले आप नए जॉब को पक्का कर लें तो ही ज़्यादा बेनिफिट मिल सकता है। अगर आप इसके बारे में सोच और विचार नहीं करेंगे तो आपको ही आर्थिक नुकसान जो है वो उठाना पड़ सकता है। इसलिए सितारे कहते हैं कि आज आपको इस बात का विशेष रूप से ध्यान रखना होगा। तो ये बात की हमने अब करियर और बिजनेस की। अब आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं आज के लव लाइफ के बारे में। तो आज की लव लाइफ कह रही है कि प्रियजनों के साथ आज आपको अच्छा समय बिताने का भरपूर मात्रा में मौका मिल सकता है। किसी नए रिश्ते की शुरुआत भी आज आप कर सकते हैं। आपके लिए जो है नए रिश्ते की शुरुआत करने का दिन बहुत ही बढ़िया साबित हो सकता है। इसी के साथ ही जीवन साथी के प्रति पॉजिटिव और सहयोगपूर्ण व्यवहार रखिएगा, जिससे कि उनका आत्मविश्वास बढ़ेगा। साथ ही पारिवारिक वातावरण भी आज आपका खुशनुमा बना रहेगा। परिवार वालों का साथ भी आपको भरपूर मात्रा में मिलता रहेगा। अपने अनुभवों से सीख लें और प्रेजेंट टाइम को, प्रेजेंट लाइफ को सुखद बनाने का आप आज को प्रयास करना चाहिएगा। आज जो इसी के साथ ही घर का माहौल भी सुखमय साबित होने वाला है। आपका सहयोग इसमें बहुत ही ज़रूरी और उम्दा है। सही मायने में तो यही इम्पोर्टेंट है कि आप जो हैं खुद अपने परिवार को खुशनुमा माहौल बना सकते हैं। इसलिए सबकी ज़रूरतों का ध्यान रखिएगा। अविवाहित लोगों के लिए भी कोई शुभ समाचार मिल सकता है। नए रिश्ते आ सकते हैं जो कि आपके लिए सुखद रहेगा।
चलिए अब आगे बढ़ते हुए बात करते हैं आज की हेल्थ के बारे में। तो आज आपकी हेल्थ कहती है कि मांसपेशियों में खिंचाव की वजह से दर्दें रह सकती है शरीर में किसी हिस्से में। आपको दिक्कतें तो होंगी ही, लेकिन अगर आप एक्सरसाइज करेंगे तो ये सारी मांसपेशियों की खिंचाव है वो दूर हो जाएंगे। अगर किसी रोग से आप जूझ रहे हैं तो उससे निजात पाने के लिए मेहनत करते रहें। थोड़ा समय और लगेगा लेकिन आप तंदुरुस्त हो जाएंगे। स्वास्थ्य बाकी का ठीक रहने वाला है, लेकिन वर्तमान समय को देखते हुए आज आपको अपना बचाव करना होगा, इसलिए सावधानी भी बरतनी बहुत ज़रूरी है। स्वास्थ्य को लेकर बाकी ज़्यादा चिंता मत कीजिएगा, मन में बस शांति और संतुष्टि की भावना बनाए रखिएगा। अगर आप मन में टेंशन नहीं रहेंगी किसी प्रकार की तो आपका तन भी ठीक रहेगा, सेहत इससे बढ़िया रहेगी। तो चलिए अब आगे बढ़ते हुए बात करते हैं आज के विशेष उपाय के बारे में। तो आज आपके लिए विशेष उपाय रहेगा कि आज आपको जो है रामायण का पाठ पढ़ना चाहिए। अगर आप पूरा नहीं पढ़ सकते तो आप थोड़ा-थोड़ा करके पढ़ लीजिएगा। इसी के साथ ही अगर आप जो हैं आज श्री राम परिवार की पूजा करते हैं, यानी कि भगवान राम, माँ सीता वगैरह की पूजा करते हैं तो बहुत ही बढ़िया रहेगा। और साथ ही में अगर आप अपने गुरु मंत्रों का जाप करते हैं तो आर्थिक स्थितियां भी सुधरेगी, मन को शांति भी मिलेगी और जो नेगेटिव ऊर्जा है वो भी दूर हो जाएगी। तो ये उपाय जो है बहुत ही ईजी है, आप ज़रूर कीजिएगा। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। धन्यवाद।